ये कहानी है एक सेठ सेठानी और उनकी बहुत ही प्यारी सी बेटी नव्या की। जौनपुर नामक नगर का सेठ उदय सिंह अपनी पत्नी सेठानी सुषमा के साथ अपनी बेटी नव्या के साथ चैन से रहता था। नव्या बहुत ही चंचल और दिमाग वाली लड़की थी। पूरे दिन जंगल में उछल कूद करना सभी जानवरों को भी चहीती थी नव्या। समय बीतता जा रहा था और नव्या भी बड़ी हो रही थी। और एक दिन उदय सिंह और सुषमा अपने कमरे में सो रहे थे। तभी उनके कमरे का दरवाजा खुलता है और एक परछाई उनके कमरे में घुसती है। फिर एक जोरदार रोशनी पूरे कमरे में फैल जाती है। तभी उदय सिंह की भी आंख खुलती है। रोशनी उसकी आंखों में चुभने लगती है और उसे रोशनी के अंदर से एक काली परछाई उसकी ओर आती दिखाई देती है और वो देखता है कि सामने उसके पेट के ठीक ऊपर एक काली नागिन कुंडली मारकर बैठी हुई थी। तभी उदय धीरे से सुषमा को उठाता है।
हे शिवजी, ये क्या है? सुषमा, जल्दी उठो और ये देखो।
सुषमा भी नींद से जागती है और नागिन को देखकर डर जाती है। ए जी, देखा ना आपने, मैंने आपको पहले ही कहा था कि ये सब होने वाला है, मगर तब आपने मेरी सुनी ही नहीं थी।
शांत हो जा भाग्यवान, ये सब बातें बाद में, पहले इस नागिन को तो हटा लूं यहां से।
और उदय नागिन को हाथ से पकड़कर कमरे से बाहर ले जाता है। सुषमा भी उसके साथ जाती है। थोड़ी देर में दोनों लौटकर आ जाते हैं। वो सब शुरू हो गया है जो नहीं होना चाहिए था। उदय और सुषमा की आंखों में एक अलग सा खौफ नजर आने लगता है। तभी उनके कमरे का दरवाजा फिर से खुलता है, मगर इस बार उनकी प्यारी बेटी नव्या थी जो अपनी आंखों को मसलते हुए आती है। माँ, बाबा, इतना शोर क्यों हो रहा है? सुषमा उदय को इशारा कर देती है। कुछ नहीं मेरी प्यारी गुड़िया, आजा मैं सुला दूं तुझे। और नव्या उन्हीं के पास सो जाती है। सोते हुए न जाने क्यों उदय सिंह बहुत घबराया हुआ था। जंगल में वीरानी के अंदर कोई खंडर था और उस ओर एक नाग नागिन का जोड़ा तेज तेज भाग रहा था। वहीं कुछ लोग हाथ में आग लगी हुई लकड़ियां लेकर उनके पीछे भाग रहे थे। जल्दी यहाँ छिप जाते हैं, वरना आज ये लोग हमें मार डालेंगे। तभी नाग नागिन एक दूसरे का हाथ पकड़कर उस खंडर के अंदर घुस जाते हैं। सभी लोग खंडर के बाहर आकर खड़े हो जाते हैं।
मारो मारो, जला दो इन दोनों नाग नागिनों को, यहीं छिपे हैं वो दोनों। <laughs>
और सब अपनी अपनी जलती हुई लकड़ी उस खंडर के भीतर फेंक देते हैं। नाग नागिन आग लगने से जिंदा जल रहे थे। तभी नाग जलता हुआ खंडर के बाहर जा गिरा और उन लोगों ने उसे लाठी से कूट कूट कर मार डाला।
तुम सबने अपने लालच के लिए मेरे suhag की जान ले ली ना। जाओ, इस जगह को मेरी हाय लगेगी कि यहाँ एक ऐसी सुहागन का जन्म होगा जो एक दिन हमारा बदला जरूर लेगी। और nagin की आंखों में से आग निकलकर उन लोगों के आगे आकर गिरती है और वह भी चल जाती है। उदय सिंह अचानक हांफता हुआ नींद से जागता है।
पानी, पानी।
नव्या की आंख भी खुल जाती है और वो उठकर अपने बाबा के लिए पानी लेने जाती है, मगर जैसे ही वो हाथ आगे बढ़ाती है उसके पूरे हाथ पर nagin की परछाई रहती है। ये देख उदय घबराता हुआ नव्या के हाथ से पानी छिटक देता है। <laughs> बाबा, क्या हुआ आपको? मेरा दिया हुआ पानी पसंद नहीं आया? <laughs> और उदय नव्या के चेहरे की ओर देखता है तो वहां नव्या नहीं कोई nagin थी जो उसकी ओर अपनी जीभ निकालती है। ये देख उदय जोर से चीखता हुआ अपनी आंखें बंद कर लेता है। सुनिए, क्या हुआ आपको? आप चीखे क्यों?
वो, वो न, नव्या, वो ना, nagin.
क्या नव्या? हमारी बेटी तो ये सो रही। आप भी ना जरूर कोई बुरा सपना देखा होगा।
सुषमा, हमें हमारे बच्ची को उस nagin के साय से बचाना होगा, चाहे उसके लिए हमें कुछ भी करना पड़े।
और उदय और सुषमा सो जाती हैं। अगले दिन नव्या घर से बाहर जाने लगती है। माँ, मैं नदी के पास जा रही हूँ, थोड़ी देर में आती हूँ।
रुक जाओ नव्या,
तभी उसके बाबा उसे रोक देता है।
आज से तुम उस ओर खेलने नहीं जाओगी। तुम्हें जो खेलना है, जितना खेलना है, यहीं घर में खेलो। देखो यहाँ कितने सारे खिलौने पड़े हैं, इनसे खेलो।
मगर बाबा क्यों? बेटा, इसी में तेरी भलाई है। बाहर बहुत से जंगली जानवर और सांप वगैरह घूमते हैं। तेरे बाबा को सिर्फ तेरी चिंता है। नव्या रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है। उसके बाद अक्सर उदय सिंह को रात में एक nagin का साया नजर आता था, मगर धीरे धीरे ऐसे ही समय कटता गया और यूं ही घर में रहते हुए नव्या भी बड़ी और बहुत सुंदर जवान लड़की बन जाती है। सेठ सेठानी के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी, इसलिए आसपास के लोग भी सेठानी के पास से पैसा उधार लेने आते रहते थे। सब नव्या की सुंदरता को देखकर चौंक जाते।
सेठानी, आपकी बेटी तो किसी अप्सरा से कम नहीं है।
<laughs> हाय, बड़े मक्खन लगाने वाले। और नव्या अपने कमरे में जाकर खिड़की के पास जाकर उदास बैठ जाती है। क्या फायदा ऐसी सुंदरता का, ऐसे रूप का जो मैं किसी को दिखा ही ना सकूं, रिझा ही ना सकूं। इस चार दीवारी में रहने से तो अच्छा है मैं मर जाऊं।
और नव्या रोने लगती है कि अचानक उसे आंख बंद करने पर किसी लड़के का धुंधला सा चेहरा नजर आता है। नव्या अपने ख्यालों में इतनी खोई हुई थी कि उसका ध्यान ही नहीं गया कि खिड़की से एक काला विशाल सांप लटका हुआ है, जिस पर नव्या का हाथ रखा हुआ था। तभी नव्या आंख खोलती है और सांप मुंह खोलकर उसकी ओर जैसे ही फुफकार मारता है, नव्या घबराते हुए सांप को धकेल देती है और वहां से हट जाती है। हाँ, बाबा सही कहते हैं, आजकल सांप बहुत ज्यादा हो गए हैं। तभी नव्या को वो अपने ख्यालों वाला लड़का ध्यान आता है। मगर आखिर वो कौन था और मुझे उसका चेहरा कैसे दिखाई दिया? नव्या कैनवस लेकर उस पर लड़के का चित्र बनाने लगती है, मगर वो बस दो आंखें ही बना पाती है। मैं इससे आगे कुछ सोच ही नहीं पा रही। कौन हो तुम? क्या तुम मेरी सिर्फ कल्पना हो या सच हो? खिड़की पर बैठा वो सांप रेंगता हुआ सामने की नदी के अंदर चला जाता है और तभी वहां पानी में एक तेज रोशनी आती है। अगर मुझे बाबा बाहर नहीं जाने देते हैं तो क्या? मैं यहाँ से भाग भी तो सकती हूँ। वैसे भी अब मैं बड़ी हो गई हूँ और समझदार भी। <laughs> मैं आ रही हूँ मेरे जंगल। और नव्या बिना कुछ सोचे समझे अपने कमरे की ऊंची खिड़की से नीचे छलांग लगा देती है, मगर ऊंचाई ज्यादा होने से नव्या गिरने वाली थी, तभी वो अपनी आंखें बंद कर कर चीखती है, आ! मगर नव्या जैसे ही गिरने वाली होती है, एक शक्ति उसके नीचे आकर एक प्लेटफॉर्म की तरह उसे सहारा देती है, जिससे नव्या को कोई चोट नहीं लगती है और वो जंगल की ओर चलने लगती है। तभी वहां झाड़ियों में छिपा वही सांप नजर आता है। उसी ने नव्या को गिरने से बचाया था। आखिर क्या है इस सांप का सच? क्या ये कोई सांप है या वही nagin है जो सालों पहले उदय सिंह को अक्सर उसके घर में दिखाई देती थी? क्या ये सांप नव्या का दुश्मन है या दोस्त? कमेंट में जरूर बताएं। अब देखिए आगे।
सुषमा, अपनी नव्या बड़ी हो रही है।
हाँ जी, मगर मुझे तो हर पल उसी बात की चिंता सताती रहती है कि कहीं उसे।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैंने सोचा है जल्दी से इसकी शादी करा देते हैं ताकि ये यहां से दूर चली जाए।
सुषमा और उदय खुश होते हैं। नव्या इठलाती सी इतराती से चलती जा रही थी। ला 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 ला। आज कितने समय बाद मुझे खुली हवा में सांस लेने का मौका मिल रहा है। ये घास मेरे पाँव को छू रही है तो कितना अच्छा लग रहा है। और ये जूते, अब ये मेरे किस काम के।
और नव्या अपने जूते निकालकर उसे पीछे की ओर उछालती है। जैसे ही वो एक जूता फेंकती है, किसी की आवाज़ आती है। नव्या फिर दूसरा जूता फेंकती है, तब फिर आवाज़ आती है। इस बार आवाज़ अलग थी।
लगी रे, उई माँ, मार दिया रे।
नव्या ये आवाज़ें सुनकर डर जाती है और तेज तेज चलने लगती है, मगर उसके पीछे भी कुछ लोग तेज तेज चल रहे थे।
अरे पकड़ो इसको, आज ये बचनी नहीं चाहिए।
और कुछ डाकू नव्या से भी तेज दौड़ते हुए उसे पकड़ लेते हैं। तभी उनका सरदार नव्या की सूरत देखता है।
अरे कल्लन, हम तो यहाँ सेठानी की थोड़ी सी ही दौलत लूटने आए थे, मगर यहाँ तो पूरा ही खजाना हाथ लग गया रे। कितनी सुंदर लड़की है ये। हाँ सरदार, हम इसके जेवर लूटते हैं, आप तब तक ये खजाना लूटिए। <laughs>
नहीं, छोड़ दो मुझे, ऐसा मत करो, तुम ये सारे जेवर रख लो, पर मुझे जाने दो। तभी सरदार नव्या के एक थप्पड़ लगाता है।
चुप, एकदम चुप, बहुत जबान चल रही है तेरी।
और सरदार जैसे ही दूसरा थप्पड़ मारने वाला होता है, दूर से एक भाला उड़ता हुआ आता है और पास खड़े डाकू के अंदर जाकर घुसता है। सब ये देख हैरान होते हैं। तभी वहाँ एक लड़का आता है, जिसका चेहरा ढके होने से दिखाई नहीं दे रहा था और वो आकर सबसे लड़ाई करता है। लड़के और सरदार की भयंकर लड़ाई होती है कि तभी लड़के के चेहरे से उसका नकाब हट जाता है और नव्या की नज़र उसकी आँखों पर पड़ती है। उसे तुरंत उसके ख्यालों वाले लड़के की शक्ल याद आ जाती है। ये ये तो वही आँखें हैं, मेरी पेंटिंग वाली। नव्या उस लड़के की आँखों में खो जाती है और वह लड़का भी उसको देखता रहता है। मौका पाकर डाकुओं का सरदार पास पड़ी लकड़ी से उस लड़के के सिर में मारने लगता है, पर तभी नव्या बीच में आ जाती है, जिससे नव्या के सिर पर ज़बरदस्त चोट लगती है और उस लड़के को इतना भयंकर गुस्सा आता है कि वो उसे उठाकर एक बड़े से पेड़ के पीछे ले जाता है। फिर उस पेड़ के पीछे से बस उस सरदार की एक चीख ही आती है। नव्या खड़ी होकर उस तरफ़ जाने लगती है कि तभी वो लड़का सामने आ जाता है और उसे रोकता है। क्या हुआ? सब ठीक है ना?
हाँ हाँ तुम वहाँ मत जाओ। इन डाकुओं के साथ तो ऐसा ही होना चाहिए। अकेली लड़की देखी नहीं कि लूटपाट शुरू कर देते हैं।
नव्या बस उसकी आँखें देखकर मुस्कुरा रही थी। तभी लड़के की नज़र नव्या के सिर से टपक रहे खून पर गिरती है।
अरे, आपको तो बहुत गहरी चोट लगी है।
नहीं, ये तो बस जरा सी चोट है। लड़का उसे नदी के पास ले जाकर पानी से उसकी चोट साफ़ कर रहा होता है कि तभी नव्या को उस पानी के अंदर एक काले सांप की परछाई दिखाई देती है और वो ज़ोर से चीखती है। आ, ये फिर आ गया।
चीखते हुए नव्या पीछे की ओर होने से नदी में गिरने लगती है और साथ में उस लड़के को भी पानी में ले जाती है। अब दोनों पानी में एकदम भीग चुके थे। बचाओ बचाओ, मुझे तैरना नहीं आता और इसमें एक सांप भी है, मैं मरना नहीं चाहती, मुझे बचा लो प्लीज। नव्या चीखते हुए लड़के से एकदम लिपट जाती है। लड़का नव्या का ऐसा बचपना देखकर हंसता है।
मैडम, आप पानी में अच्छे से खड़ी तो हैं और डूब भी नहीं रही हैं। और रही बात सांप की, तो इतनी सुंदर लड़की को तो सांप भी नहीं काटेगा।
नव्या शर्माने लग जाती है।
वैसे मेरा नाम ध्रुव है।
ओह, मैं भी ना, मैं मैं नव्या हूँ।
नव्या, तो आप कहें तो हम इस पानी से बाहर निकलें, वरना आपको सर्दी लग जाएगी।
और दोनों पानी से बाहर आते हैं। हे राम, कितनी बेवकूफ हूँ मैं, भागकर यहाँ आ गई। अगर माँ बापा ने मुझे कमरे में नहीं पाया तो पूरे नगर में तूफान ला देंगे। और नव्या भागने लगती है। तभी ध्रुव उसे आवाज लगाता है।
मैं फिर से मिलने का इंतजार करूंगा नव्या।
नव्या मुड़कर मुस्कुराती है और ध्रुव की आंखों को ही देखती जाती है। ध्रुव भी वहाँ से चला जाता है। अब जंगल में कोई नहीं था सिवाय उस सरदार की लटकती लाश के, जो एकदम नीली पड़ चुकी थी। मगर वहाँ एक चीज थी जो हरदम नव्या के आसपास रहती थी, वही काला सांप। पेड़ के अंदर से सांप की बड़ी विशाल काली पूंछ निकलती है और सरदार की लाश को पूंछ में लपेटते हुए निकल जाती है। नव्या जैसे तैसे अपने कमरे की खिड़की के नीचे खड़ी हो जाती है। अरे अब मैं ऊपर कैसे चढ़ूं? कितनी पागल है तू, तुझे तो यहाँ एक रस्सी लटकानी चाहिए थी। नव्या सोच ही रही थी कि तभी उसी खिड़की के सहारे एक मोटी काली रस्सी लटकी नजर आती है और नव्या खुश होकर उसके सहारे चढ़कर कमरे में आ जाती है। नव्या नहीं जानती थी कि वह कोई रस्सी नहीं बल्कि वही सांप था। नव्या जैसे ही कमरे में आती है, कमरे का दरवाजा खुलता है और सुषमा अंदर आती है। सुषमा को देख नव्या घबरा जाती है। माँ तुम ये बकरियों के जैसे क्या कर रही है और ये तू इतनी भीगी हुई क्यों है? वो माँ, मेरा मन पानी के साथ खेलने का कर रहा था तो मैं ऐसे ही भीग ली। अब आप लोग मुझे बाहर तो जाने नहीं देते हो। मेरी बिटिया रानी, मैं और तेरे बाबा तेरा भला ही सोचते हैं हमेशा, और कल तेरे लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज भी है। सरप्राइज? वाओ माँ, हम कहीं घूमने जा रहे हैं, मुझे बताओ, मुझे बताओ, बताओ ना माँ। हट बदमाश, कल खुद ही देख लेना। सुषमा चली जाती है और नव्या भी अपने कपड़े बदल लेती है। तभी उसकी नजर उस पेंटिंग पर जाती है और नव्या ध्रुव की आंखों को देखते हुए उसका पूरा चेहरा बना देती है। ध्रुव, कितना प्यारा चेहरा है ये। नव्या पेंटिंग में ध्रुव को चूम लेती है। तभी उसे होश आता है और वो देखती है कि पेंटिंग पर नव्या के लिपस्टिक का निशान छूट गया है। नव्या, तू तो पागल हो गई है, ये क्या कर रही है? तू जानती तक नहीं है कि वो लड़का कौन है, कहाँ से आया है। और नव्या बस मुस्कुराती हुई बाहर चली जाती है। जंगल में नाग नागिन के परिवार में कोई जश्न मन रहा था। आज नाग ऋषभ और नागिन संजना की शादी है। आखिर दोनों का मिलन हो ही गया। सुना है नागिन संजना ने suhag पाने के लिए नाग देव तक से लड़ाई कर ली थी और देखो आज इन दोनों की शादी हो जाएगी। ऋषभ और संजना की शादी हो जाती है। तभी ऋषभ और संजना का दोस्त दुष्यंत आता है।
आखिर आज तुम दोनों एक हो ही गए। चलो अच्छा है, अब नाग परिवार आगे बढ़ेगा और उसकी शक्तियाँ भी।
ऋषभ और दुष्यंत गले लगते हैं। कुछ साल बाद संजना की एक बहुत प्यारी सी बेटी होती है। संजना की बेटी अक्सर ही अपने दोस्त के साथ खेलती है। ऋषभ उन दोनों को खेलता देख बहुत खुश होता है।
संजना, जब ये दोनों बड़े होंगे तो हम इनकी भी शादी करा देंगे।
हाँ ऋषभ, एक सुहागिन नागिन का भाग्य बहुत नसीब वाला होता है। देखना, हमारी बेटी राज करेगी। संजना ऋषभ और अपनी बेटी के साथ बहुत खुश थी, मगर उस रात खंडर में संजना और ऋषभ को कुछ लोगों ने जला दिया था। संजना का श्राप आज भी उस खंडर में गूंजता है। मेरी बेटी, मेरी नन्ही चिड़िया, अपनी माँ को भूलना मत, भूलना मत बेटा। अचानक रात में नव्या की आँख खुल जाती है। माँ, मुझे अचानक से इतनी बेचैनी क्यों हो रही है? और नव्या जैसे ही उठती है, चौंक जाती है। सेठ सेठानी अब तक सोई नहीं थे। सुनिए, उस नागिन का प्रकोप कहीं हमारे परिवार को ना खा जाए।
दो दिन बाद पूर्णिमा है। हर साल बड़ी पूर्णिमा को नागिन आती है और वो इस बार भी आएगी। हमें कुछ उपाय करना होगा।
आखिर कौन है वो नागिन? क्या वो उस नागिन का शाप है जो सेठानी के सुहाग पर खतरा है, या नव्या का इन सबसे कोई संबंध है? जानने के लिए देखिए आगे। तुम तुम यहाँ कैसे? सामने ध्रुव खड़ा रहता है। नव्या कमरे की लाइट ऑन करती है। मगर तुम यहाँ आए कैसे और क्यों आए और तुम्हें मेरा पता कैसे मिला?
मैं आया खिड़की से और तुम्हारा पता ढूंढना कोई मुश्किल काम नहीं था। यहाँ की सबसे सुंदर लड़की कहाँ रहती है ये तो हर कोई जानता है यहाँ पर।
तभी ध्रुव की नजर सामने रखी उस पेंटिंग पर जाती है।
एक मिनट, पेंटिंग वो भी मेरी? क्या बात है मैडम, कहीं तुम्हें मुझसे प्यार तो नहीं हो गया?
चुप करो और जाओ यहाँ से। मगर ध्रुव पेंटिंग पर बने उस लिपस्टिक के निशान को छूता है और बिना कुछ कहे नव्या को किस कर लेता है। पहली बार नव्या के करीब कोई लड़का आया था। नव्या को भी कुछ समझ नहीं आता, वो बस चुपचाप खड़ी थी और ध्रुव नव्या के दूसरे गाल को भी चूम लेता है। ध्रुव, कौन हो तुम?
मैं कौन हूँ ये तो तुम्हें पता ही होगा, और तुम कौन हो क्या तुम ये जानती हो?
हाँ, इसका क्या मतलब? तभी नव्या पलटती है तो देखती है वहाँ ध्रुव था ही नहीं, कमरा एकदम खाली था। नव्या को कुछ भी समझ नहीं आता। ये सब क्या हुआ? क्या वो लड़का कोई भूत था या मैं ही पागल हो रही हूँ? मुझे सो जाना चाहिए। और नव्या लाइट्स ऑफ करते ही सो जाती है। तभी खिड़की के अंदर से चांद की रोशनी आती है और कमरे में एक काली परछाई खड़ी दिखाई देती है जिसकी आंखें चमक रही थी। अगले दिन नव्या उठती है। नव्या ध्रुव से मिलने की वजह से काफी खुश थी और चहकती हुई अपनी माँ के पास जाती है। माँ, मेरा वो पुराना वाला फोटो एल्बम कहाँ है? क्या बात है, आज पुरानी तस्वीरें देखेगी मेरी गुड़िया। जा, तेरे बाबा के स्टडी रूम में रखा होगा, वहाँ से ले ले। और नव्या इठलाती सी उदय सिंह के पर्सनल स्टडी रूम में जाती है और इधर उधर एल्बम ढूंढने लगती है, मगर उसे कहीं कुछ नहीं मिलता। तभी उसकी नजर सामने वाली अलमारी की तिजोरी पर जाती है। हाँ, जरूर यहाँ रखा होगा बाबा ने। नव्या तिजोरी के पास जाती है और उसे खोलती है। जैसे ही वो तिजोरी खोलती है, पूरे कमरे में एक तेज रोशनी आ जाती है। उसमें एक चमकीले हीरे जैसी कोई चीज रखी थी। नव्या उसे हाथ में उठाती है।
अरे ये क्या है?
तभी उस चमकीले पत्थर में से एक रोशनी निकलती है और नव्या के शरीर में प्रवेश कर जाती है। जंगल के अंदर आसपास सभी सांप निकलकर एक जगह आकर नृत्य करने लगते हैं। नव्या नहीं जानती थी वो चीज क्या है कि तभी उदय सिंह की जोरदार आवाज आती है।
नव्या, तुम यहाँ अंदर कैसे आई?
नव्या के हाथ से वो हीरा छूटकर नीचे गिर जाता है। उदय सिंह के आने से नव्या के हाथ से वो चमकीला पत्थर गिर जाता है और नव्या घबरा जाती है।
बाबा, वो मैं तो बस।
मैंने कितनी बार कहा है, मेरी चीजों को हाथ मत लगाया करो।
और उदय सिंह उस पत्थर को उठाकर फिर से बक्से में रख देता है, मगर उस पत्थर में अब पहले जैसी चमक नहीं बची थी। नव्या अपने बाबा का ऐसा गुस्सा देखकर रोते हुए वहां से चली जाती है।
अरे, मैंने नव्या को ज्यादा डांट दिया, मैं अभी जाकर उसको मनाता हूँ।
और उदय सिंह नव्या के कमरे में जाता है। वो रो रही थी।
अरे मेरी बिटिया, ऐसे रोते नहीं है, चल खड़ी हो जा, जल्दी से तैयार हो जा, शाम को घर में मेहमान आ रहे हैं।
और नव्या मान जाती है और उदय वहां से चला जाता है।
मैं तो भूल ही गई, कल रात को जो हुआ था वो सच में बहुत अजीब था। मैं आज फिर से जंगल जाऊं क्या? पर अगर बाबा को पता चल गया वो तो वैसे भी गुस्सा है।
और नव्या अपने कमरे का दरवाजा बंद कर देती है।
चली जाती हूँ, उन्हें क्या पता चलेगा।
नव्या अपने दुपट्टे को खिड़की से लटकाते हुए नीचे कूद जाती है और ध्रुव से मिलने जंगल में जाती है।
ध्रुव, ध्रुव, कहाँ हो तुम?
मगर ध्रुव कहीं भी नहीं होता, पर कोई वहां नव्या को छिपकर देख रहा था। तभी नव्या को पेड़ के पीछे से कुछ कुछ आवाजें आती हैं और वो उस ओर जाती है। नव्या देखती है उस पेड़ के पीछे एक लड़का पीठ करके खड़ा था, जिसका ऊपर का शरीर इंसान का था मगर नीचे का हिस्सा सांप का था और उसकी काली लंबी पूंछ हवा में लहरा रही थी। नव्या ने इससे पहले ऐसी भयानक चीज कहीं नहीं देखी थी। उसे देखते ही नव्या की जोरदार चीख निकल पड़ी और वो वहीं बेहोश हो गई और वो नाग भी नव्या के बेहोश होते ही वहां से चला जाता है। कुछ देर बाद नव्या को होश आता है और वो खुद को नदी किनारे पाती है। नव्या ध्रुव की गोद में लेटी हुई थी।
ध्रुव, तुम? वो कहाँ गया? मैं कहाँ हूँ?
नव्या उठती है और घबराते हुए ध्रुव को गले लगा लेती है।
कौन कहाँ है और तुम बेहोश कैसे हो गई थी? मैं जब आया तुम यहाँ बेहोश पड़ी थी और तुम्हारे अलावा वहां और कोई भी नहीं था।
नव्या की नजर फिर से नदी के पानी पर पड़ती है और उसे उसमें एक काले नाग की परछाई नजर आती है।
ध्रुव, वो यही है, वो नाग यही है, वो मेरे घर भी आता है। मुझे बहुत डर लग रहा है ध्रुव।
शांत हो जाओ नव्या, मैं हूं ना यहाँ। अब बताओ, तुम यहाँ क्या करने आई थी?
ध्रुव, कल मैंने अजीब सा एक सपना देखा कि तुम मेरे कमरे में आए हो और फिर गायब हो गए हो।
<laughs> लगता है तुम्हारी तबीयत खराब हो गई है। जाओ, अभी जाकर आराम करो।
तुम भी ना बहुत बुरे हो। और नव्या ध्रुव को धक्का मारकर भागने लगती है। <laughs> पकड़ो मुझे, चलो चलो। ध्रुव और नव्या ढेर सारी मस्ती करते हैं। तभी ध्रुव कहीं जाकर छिप जाता है। ध्रुव, कहाँ चले गए तुम? अब मुझे तंग मत करो ना। अच्छा, तो तुम उस बड़े पेड़ के पीछे छुपे हो। हम्म। और नव्या उस पेड़ के पीछे हाथ डालती है। तभी नव्या का हाथ कोई पकड़ लेता है। ध्रुव, अब बाहर आ जाओ, तुम पकड़े गए हो। मगर तभी नव्या को पेड़ के चारों ओर नाग की पूंछ की कुंडली नजर आती है। वो समझ जाती है कि हाथ ध्रुव ने नहीं बल्कि उसी नाग ने पकड़ा हुआ है। घबराहट से नव्या की आवाज बंद हो चुकी थी। तभी पेड़ के पीछे से ही एक दूसरा हाथ निकलता है जो नव्या के चेहरे को सहलाने लगता है और चेहरे से हाथ को नव्या के सर पर रखते हुए उसमें एक लाल रोशनी छोड़ देता है। नव्या ने अपनी आंखें बंद की हुई थी, तभी वो नाग गायब हो जाता है। नव्या को कुछ भी समझ नहीं आया था। ध्रुव पीछे से आकर नव्या के कंधे पर हाथ रखता है और नव्या डरते हुए ध्रुव से लिपट जाती है। दोनों एक दूसरे की ओर देखते हैं, उनकी आंखें मिलती हैं। दोनों बेहद नजदीक आने ही वाले थे कि अचानक से नव्या को कुछ धुंधले चित्र नजर आते हैं, जिसमें एक छोटी लड़की जंगल में एक बच्चे के साथ खेल रही है और खेलते खेलते दोनों छोटे नाग नागिन में बदल गए। नव्या ध्रुव से दूर हटती है। ध्रुव, कौन हो तुम?
मैं कौन हूँ ये तो तुम जानती ही हो।
जब से तुम मिले हो सब इतना अजीब हो रहा है, जैसे सब कुछ लिखा हुआ था। अम, मुझे अब घर जाना चाहिए। और नव्या पलट कर जाने लगती है। तभी ध्रुव नव्या का हाथ पकड़कर उसके गालों को चूम लेता है।
मैं बस तुम्हें प्यार करना जानता हूँ और चाहता हूँ कि हम दोनों हमेशा ऐसे ही साथ रहें।
ये तुम क्या कर रही हो? मैं वो मैं मुझे अब चलना चाहिए। और नव्या शर्माते हुए चली जाती है, मगर बार बार ध्रुव की किस को याद करते हुए मुस्कुराती है। प्यार तो मैं भी तुमसे करने लगी हूँ ध्रुव, मगर इतनी जल्दी हाँ थोड़ी बोलूंगी, अभी थोड़ा तुम्हें तड़पाऊंगी। <laughs> और नव्या खिड़की से कमरे में वापस लौट आती है। तभी सुषमा उसे नीचे आने के लिए आवाज लगाती है और नव्या जब नीचे जाती है तो देखती है घर में ढेर सारे मेहमान आए हुए थे, जिनमें जवान लड़के भी थे।
माँ, ये सब क्या है?
बेटा, ये सब तेरी शादी के लिए रिश्ते हैं, तुझे इनमें से जो भी पसंद आए उसे हाँ बोल दे।
शादी? कैसी शादी? आपने मुझसे पूछा तक नहीं। मुझे नहीं करनी कोई शादी वादी। हाँ।
बेटा, शादी तो एक ना एक दिन सबको करनी ही होती है, तू भी अब बड़ी हो गई है।
मैंने कहा ना, मुझे कोई शादी नहीं करनी है। आप लोग खड़े होइए और निकले यहाँ से।
और नव्या गुस्से से सारा सामान इधर उधर फेंकते हुए सबको बाहर निकालने लगती है। सुषमा और उदय ये देखकर चिढ़ जाते हैं। नव्या, ये क्या बदतमीजी है? तभी नव्या को कोने में काउंटर के पास एक लड़का बैठा दिखता है जो पीठ करके बैठा हुआ था।
ओ मिस्टर, सुनाई नहीं दिया क्या? मैंने कहा सब निकलो यहाँ से।
मगर लड़का कोई जवाब नहीं देता। नव्या गुस्से से उसके पास जाकर उसके कपड़े पकड़कर खींचती है और वह जैसे ही मुड़ता है उसका चेहरा नव्या देखकर चौंक जाती है।
तुम तुम यहाँ कैसे आए?
वो लड़का ध्रुव ही था जो नव्या के घर में घुस चुका था। सुषमा और उदय भी जोर से हंसते हैं।
क्या हुआ? तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? नहीं अंकल, बस ऐसे ही।
तभी कमरे में ध्रुव के माँ बाबा भी हंसते हुए एंटर करते हैं। ध्रुव के पिता और कोई नहीं बल्कि उस नाग नागिन के जोड़े का दोस्त दुष्यंत ही होता है।
भाई मान गए तुझे, तेरी बेटी भी किसी पटाखे से कम नहीं है। <laughs>
दुष्यंत की पत्नी मधु नव्या के पास आकर उसका सिर सहलाती है। भाई साहब, मुझे तो मेरी बहू बहुत प्यारी लगी।
क्या बहू? ये सब क्या चल रहा है?
बेटा, दुष्यंत और मैं सालों पुराने दोस्त हैं और मुझे ध्रुव भी अच्छा लगता है। अब तुझे पसंद नहीं है तो कोई बात नहीं।
नहीं नहीं बाबा, पसंद है, बहुत पसंद है। मैं शादी के लिए तैयार हूँ।
सब लोग खूब हंसते हैं। नव्या ध्रुव को अपने कमरे में ले जाती है और उसे मारने लगती है।
I hate you, I hate you Dhruv. तुम कब से मेरे साथ खेल खेल रहे थे? बताया नहीं कि तुम्हारे बाबा मेरे बाबा के दोस्त हैं।
<laughs> मेरी नव्या, अब से हम एक होंगे।
दोनों गले लगते हैं। तभी सामने लगे शीशे के अंदर ध्रुव देखता है तो उसकी आंखें लाल होकर चमकती हैं।
अब कल ही हम दोनों शादी कर लेंगे।
रात का समय होता है। नव्या कमरे में सो रही थी। उसके कमरे में वही काला सांप आता है और इंसान की काली परछाई का रूप लेता है और सो रही नव्या के पास बैठकर उसको सहलाने लगता है।
नव्या, अब समय आ गया है कि तुम जानो कि तुम कौन हो।
और नाग उठकर चांद के सामने खड़ा हो जाता है। तभी चांद की परछाई नाग के शरीर से होते हुए नव्या के शरीर पर गिरती है। नव्या नींद से जागती है और मुस्कुराते हुए बिस्तर से उठकर दरवाजा खोलकर बाहर जाती है, मगर नव्या की आंखें अभी भी बंद थी, वो बस चलती जा रही थी। नव्या रुक जाती है और उदय सिंह के स्टडी रूम में घुसकर सामने रखी अलमारी का ताला हाथ से ही तोड़ देती है और मुस्कुराते हुए बक्सा खोलकर उसमें से उस चमकीले पत्थर को हाथ पर लेती है। अब उसकी रोशनी लौट चुकी है। नव्या जोर जोर से हंसती है।
मेरी अमानत।
और तभी उस पत्थर से फिर से रोशनी निकलकर नव्या के अंदर घुसती है। नव्या जैसे ही अपने आंखें खोलती है, उसकी आंखें नागिन की आंखों में बदल जाती है और वो मुंह खोलकर नागिन की जीभ बाहर निकालती है और उस पत्थर को जीभ पर रखते हुए निगल जाती है। असल में वो पत्थर नागमणि थी। उसको निगलते ही कमरे की खिड़कियों से ढेर सारे सांप आकर नव्या के शरीर से लिपट जाते हैं और देखते ही देखते नव्या एक विशाल काली नागिन में बदल जाती है। तभी बाहर के अंधेरे से उसी नाग की परछाई कमरे में घुसती है
नव्या,
और नव्या फिर से बेहोश हो जाती है। नव्या नाग की आवाज सुनते ही बेहोश हो जाती है और नाग की परछाई भी रोशनी में आती है। वह विशाल नाग ध्रुव ही होता है। ध्रुव नव्या के करीब जाकर उसे गोद में उठा लेता है और कमरे में सुला देता है। ध्रुव नव्या के पास जाकर बैठ जाता है और उसका हाथ सहलाते हुए पुरानी बातें याद करता है।
मैं तो कब से तुम्हारे आसपास ही था नव्या।
नव्या को खिड़की पर दिखाई देने वाला काला सांप ध्रुव ही था। उस दिन जब नव्या खिड़की से कूदते हुए गिरने वाली थी तो वहां ध्रुव ने ही अपनी शक्तियों से नव्या को बचाया था। जब भी ध्रुव और नव्या नदी के किनारे बैठते थे तो नदी में दिखने वाली काले सांप की परछाई असल में ध्रुव की ही होती थी।
बस हो गया नव्या, जल्दी से अब तुम्हें अपने घर चलना है।
तभी नव्या को होश आ जाता है। नव्या होश में आते ही पिछला सब कुछ भूल जाती है और ध्रुव भी मानव रूप में आ जाता है।
ध्रुव, तुम इतनी रात को यहाँ, और ये तुमने कैसे अजीब से कपड़े पहने हुए हैं? और मैंने मैंने ये कपड़े कैसे पहने हुए हैं? यहाँ क्या हुआ है अभी?
कुछ नहीं नव्या, अभी तुम सो जाओ।
और नव्या को सुलाकर ध्रुव वहां से चला जाता है और उसी खंडर के आगे जाकर खड़ा हो जाता है जहां पर उन लोगों ने ऋषभ और संजना को जलाकर मार दिया था।
वो जल्दी ही आ रही है आप लोगों के पास।
अगली सुबह मंदिर में नव्या और ध्रुव की शादी होती है। बेटी, अब तुम ध्रुव की सुहागन बन गई हो, अब से यही तुम्हारा परिवार है। तभी आकाश में जोरदार बिजली कड़कती है और उसमें से एक आवाज आती है, तुम्हारा काल आ गया है, एक सुहागन के हाथ से ही खत्म होगी तुम्हारी कहानी।
ये सुनते ही उदय सिंह के चेहरे पर पसीने आने लगते हैं और बाकी सब आश्चर्य से बस एक दूसरे को देखने लगते हैं। नव्या रोती हुई सबसे मिलकर विदा लेती है और ध्रुव के साथ उसके घर चली जाती है। नव्या और ध्रुव अपने कमरे में होते हैं। वो नव्या को गोद में उठाकर झूमने लगता है।
नव्या नव्या नव्या, आज मैं बहुत खुश हूँ। आखिर सालों बाद आज हम एक हो ही गए।
सालों बाद मतलब मैं कुछ समझी नहीं।
पर ध्रुव बहाना बना देता है और दोनों सो जाते हैं। आधी रात होने के बाद नव्या देखती है तो वहाँ ध्रुव नहीं होता। नव्या ध्रुव को पूरे घर में ढूँढने लगती है कि तभी उसके कान में एक धीमी सी आवाज़ आती है। नव्या, इधर आओ। जो जंगल के अंदर से आ रही थी। नव्या उस आवाज़ की ओर खींची चली जाती है। जैसे वो आवाज़ आ रही थी, नव्या उस ओर बढ़ती हुई उसी विशाल पेड़ के सामने पहुँच जाती है।
ये तो वही पेड़ है जहाँ वो नाग था।
अचानक ही तभी नव्या को नाक की लहराती हुई पूंछ नज़र आती है।
आज तो मैं उस नाग से पूछ कर रहूँगी कि आखिर वो मेरे पीछे क्यों पड़ा हुआ है।
और नव्या पेड़ की दूसरी तरफ़ जाकर नाक को अपनी तरफ़ पलटती है। और जैसे ही नव्या नाग के रूप में ध्रुव को देखती है, उसकी आँखें फटी रह जाती हैं। वो लड़खड़ाकर ज़मीन पर गिर जाती है।
ध्रुव, तुम तुम वही नाग हो जिसने मुझे इतना डराया।
डरो मत नव्या, मेरी बात सुनो।
ध्रुव मानव रूप में आकर नव्या को उठाता है और नदी के किनारे ले जाता है, जिसमें ध्रुव की नाक की परछाई थी।
मैंने तुम्हें कभी डराया नहीं नव्या, मैं बस तुम्हें याद दिलाना चाहता था सब कुछ।
और वो नदी के पानी के ऊपर अपना हाथ फेरता है, जिससे पानी में एक मैजिक होता है।
नव्या, अब तुम अपने आप को पानी में देखो।
और नव्या जब खुद की परछाई को देखती है तो वहाँ एक विशाल काली नागिन खड़ी होती है।
आह! ये मैं नहीं हो सकती हूँ, मैं नागिन नहीं हूँ। ज़रूर तुमने ही कोई छल किया है। धोखेबाज हो तुम, छोड़ो मुझे, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती।
गुस्से से नव्या अपने हाथ से अपनी मांग का सिंदूर मिटाने लगती है कि तभी ध्रुव उसका हाथ पकड़ लेता है और वह नव्या के एक जोरदार तमाचा मारता है।
नव्या, होश में आओ, ये क्या कर रही हो तुम? भूल कर भी अपने सिंदूर को मत मिटाना, यही तुम्हारा हथियार है। आज से सालों पहले इसी सिंदूर की खातिर उन्होंने अपनी जान दे दी थी।
किसने जान दे दी थी? कब तक पहेलियाँ बुझाओगे ध्रुव? आखिर कौन हो तुम? और कौन सुहागन थी जिसने जान दी थी?
तुम्हारी माँ।
नव्या ये सुनकर चौंक गई
नव्या, अपनी जीभ बाहर निकालो।
और नव्या जीभ बाहर निकालती है और वो नागिन की जीभ होती है। नव्या उसे देखकर सहम गई थी। तभी ध्रुव भी अपनी सांप वाली जीभ बाहर निकालता है और जैसे ही वो दोनों स्पर्श करती हैं, एक रोशनी निकलती है जिससे सामने वाले पेड़ के पास एक दरवाज़ा बन जाता है। ध्रुव उसको उसी पेड़ के पास ले जाता है और नव्या के सिर पर अपना हाथ रखता है और दोनों उस दरवाजे में चले जाते हैं। अब नव्या और ध्रुव सालों पहले पीछे जा चुके होते हैं। नव्या देखती है कि पेड़ के पास एक छोटी बच्ची खेल रही है।
अरे ये बच्ची तो मैं ही हूँ, ऐसी ही तो थी मैं, शैतान, नटखट। तभी पेड़ के पीछे एक बच्चा निकल कर आता है।
पकड़ लिया तुझे नव्या।
तू मुझे तंग मत कर, खेलने दे।
और दोनों में खेलते खेलते लड़ाई हो जाती है। लड़ाई देख बड़ी नव्या को हंसी आ जाती है। कितने प्यारे बच्चे हैं, पर ये लड़का कौन है?
ध्रुव, आज मैं तेरे बाबा से शिकायत करूंगी।
ध्रुव का नाम सुनते ही नव्या ध्रुव की ओर मुड़कर देखती है और तभी दोनों बच्चे उठकर नव्या और ध्रुव के पास आते हैं।
भैया भैया आप बताओ ना, गलती इस नव्या की थी ना?
नहीं दीदी, इस ध्रुव ने मेरे बाल खींचे थे।
और दोनों की बातें सुनकर नव्या और ध्रुव हंसने लगते हैं कि लड़ते लड़ते ध्रुव और नव्या छोटे नाग नागिन में बदल जाते हैं और लड़ते हुए जंगल की दूसरी ओर चले जाते हैं। नव्या भी पीछे पीछे जाती है तो वहां संजना और ऋषभ खड़े थे।
नव्या, ये तुम्हारे माँ बाबा हैं।
नव्या ध्यान से सब कुछ देख रही थी। वो बच्चे आकर संजना और ऋषभ से शिकायत करने लगते हैं। देखा ऋषभ, ये बिल्कुल हम दोनों जैसे हैं। एक दिन इन दोनों की हम शादी करवा देंगे और उस दिन मैं सबसे ज्यादा खुश होंगी। तभी दुष्यंत भी वहां आ जाता है।
नहीं भाभी, मैं सबसे ज्यादा खुश होऊंगा। इतनी शक्तिशाली नागिन की बेटी हमारी बहू जो बनेगी। <laughs>
मगर इसके बाद मैं इस जिंदगी से उस जिंदगी तक कैसे पहुंची और माँ बाबा कहाँ गए?
ये तो मैं नहीं जानता कि तुम वहां कैसे आई, मगर मैं तुम्हें कुछ दिखा सकता हूँ।
और ध्रुव नव्या का हाथ पकड़कर आगे ले चलता है। नव्या देखती है ऋषभ और संजना हांफते हुए इधर उधर भाग रहे थे।
संजना, ये कीमती चीज किसी भी हाल में उन लोगों के हाथ नहीं लगने देंगे।
हाँ ऋषभ, मैंने उसे एक सुरक्षित जगह रख दिया है और नव्या को भी। अभी हमें इन दुष्टों से अपनी जान बचानी है। तभी उन दोनों के पीछे कुछ लोग जलती हुई मशालें लेकर आते हैं और नाग नागिन भागते हुए खंडर में जाते हैं और वो लोग उन्हें जला देते हैं। ये सब नव्या देखते हुए रोने लगती है। माँ, बाबा। और नव्या उस जले हुए खंडर में जैसे ही घुसती है, उसकी जलती हुई माँ नव्या का हाथ पकड़ लेती है। तू ही मेरा बदला लेगी बेटी, तेरी ये ताकत ध्रुव बनेगा, तेरा suhag. और जब तू सुहागिन नागिन होगी तो सबसे बदला लेना अपने माँ बाबा की मौत का। और संजना जलकर राख हो जाती है।
माँ नहीं।
ध्रुव, कौन थे वो लोग जिन्होंने मेरे माँ बाबा को मार डाला?
नव्या, उन लोगों को तो मैंने खुद मार दिया, किसी को डस कर, किसी को निगल कर और किसी को जलाकर। मगर वो दो लोग कौन थे ये मैं भी नहीं जान सका।
नव्या ध्रुव के गले लगती है। कोई बात नहीं ध्रुव, कब तक बचेंगे वो दोनों मेरे प्रकोप से? अब वक्त है बदले का। <laughs> और नव्या किसी नुकीली चीज से ध्रुव के अंगूठे में चीरा लगा देती है। उदय सिंह नींद से उठकर खिड़की के पास आता है और खिड़की बंद करने लगता है। क्या जी, इतनी रात को यहाँ क्या कर रहे हो?
शायद अब मौसम बहुत बिगड़ने वाला है।
ध्रुव, अपने खून से मेरी मांग भर दो और मुझे हमेशा हमेशा के लिए अपना बना लो। और जैसे ही ध्रुव उसकी मांग अपने खून से भरता है, आसमान में जोरदार बिजली कड़कती है और हंसी की आवाज गूंजते हुए तूफान आता है। तूफान आते ही उदय खिड़की बंद करने वाला ही होता है कि तभी उसे एक बिजली का झटका लगता है और उदय फटाफट आकर बिस्तर में घुस जाता है।
लगता है अब समय आ गया है।
नव्या और ध्रुव घर लौट आते हैं। ध्रुव, मगर अब हमें पता कैसे चलेगा कि माँ बाबा को मारने वाले वो दो लोग कौन थे?
सबसे पहले हमें तुम्हारी कहानी का पता लगाना होगा नव्या।
अगले दिन ध्रुव और नव्या जंगल वाले पेड़ के पास फिर से जाते हैं। नव्या पेड़ को चारों ओर से देखती है, तभी उसे पेड़ के कोटर में टूटा हुआ बक्से का एक टुकड़ा मिलता है। ध्रुव, मैंने इसे कहीं देखा है। और नव्या को याद आता है कि ऐसा बक्सा तो उसने अपने बाबा की अलमारी में देखा था।
इसका मतलब ससुर जी के पास जो बक्सा है वो यहीं रखा था। क्या था उसमें नव्या, बताओ मुझे।
ध्रुव, उसमें एक चमकीला पत्थर था।
नव्या, वो कोई पत्थर नहीं, नागमणि थी। मतलब तुम्हारे माँ बाबा उस दिन उसी कीमती चीज को बचा रहे थे और उन्होंने उसे यहाँ छिपाया होगा।
मगर वो नागमणि मेरे घर में कैसे आई? मुझे बाबा से इस बारे में बात करनी होगी। और नव्या ध्रुव के साथ वापस जाने लगती है। उधर उदय सिंह घबराया हुआ अपना सामान पैक कर रहा था। जी, क्या हुआ? आप ऐसे अचानक से कहाँ जा रहे हैं? क्या हुआ? उस नागिन का साया अभी भी हमारी बच्ची पर से गया नहीं क्या? अब तो उसकी शादी भी हो गई। तभी सुषमा और उदय मुड़कर देखते हैं तो नव्या वहीं खड़ी होती है। उदय नव्या को देखते ही घबरा जाता है और बैग से पिस्टल निकालकर नव्या के ऊपर निशाना लगाता है।
रुक जा नागिन, मेरे पास ना आना।
नव्या अपने बाप का ऐसा बर्ताव देखकर हैरान थी। बाबा, इसका मतलब कि आप? तभी उदय सिंह सुषमा को अपने पास खींचकर उसके सर पर पिस्टल तान देता है।
मुझे यहां से जाने दे, वरना मैं तेरी मां को मार दूंगा।
नहीं बाबा, ऐसा मत करना। जाओ आप, आपको जहां भी जाना है मैं नहीं रोकूंगी। और उदय सिंह मौका देखकर वहां से भाग जाता है। नव्या सुषमा को संभालती है। माँ, ये सब क्या हो रहा है? और बाबा नागिन की क्या बात कर रहे हैं? बेटा, आज तक हमने तुझसे बहुत बड़ा राज छुपाया है। तू हमारी बेटी नहीं है। मैंने और उदय ने तुझे जंगल में से उठाया था। मुझे सालों तक कोई संतान नहीं हुई थी, जिसकी वजह से मैं बहुत उदास रहती थी। और एक दिन हम दोनों जब जंगल के पास से गुजर रहे थे तो मुझे जंगल वाले बड़े पेड़ के पीछे तेरे रोने की आवाज आने लगी। ए जी, देखो जरा, ये कौन बच्चा रो रहा है? और फिर जब हम दोनों वहां गए तो हमें तू बैठी नजर आई, प्यारी सी छोटी सी। कपड़ों पर तेरा नाम पहले से ही लिखा हुआ था, नव्या।
ईश्वर ने हमें संतान ऐसे ही देने का सोचा है, क्यों ना इसे हम अपने साथ ले जाएं।
नहीं नहीं, पता नहीं किसकी बच्ची है, कौन है, कैसी है, हम ऐसे कैसे ऐसे किसी के बच्चे को लेकर जा सकते हैं?
मगर मैं तुझे जिद करके अपने साथ घर ले आई। मैं और उदय बहुत खुश थे, मगर फिर कुछ ऐसी चीजें होने लगी जो हमारे लिए बुरे सपना जैसा था। तू जैसे जैसे बड़ी होती जा रही थी, रात में तू एक नागिन में बदल जाती, कभी अपने पापा के ऊपर बैठ जाती तो कभी अलमारी के ऊपर। तब मुझे उदय ने बताया कि तुझ पर किसी नागिन की आत्मा का साया है। मुझे माफ करना नव्या।
माँ, भले ही आपने मुझे जंगल से उठाया हो, मगर अब भी आप मेरी माँ हो।
दोनों गले लगती हैं।
और माँ, मुझ पर कोई नागिन का साया नहीं है। असल में बचपन से लेकर आज तक घर में जो नागिन आपको नजर आती थी वो मैं ही हूँ। मैं एक नाग नागिन की बेटी हूँ।
और नव्या अपने नागिन के रूप में आकर दिखाती है। ध्रुव भी तब तक वो बक्सा उठा लेता है।
इसका मतलब उन दो लोगों में से वो एक बाबा ही थे।
नव्या, हमें उनका पता लगाना होगा।
और नव्या, ध्रुव और सुषमा उदय को ढूंढने जंगल की ओर जाते हैं और चलते चलते एक गुफा के पास रुक जाते हैं। तभी गुफा के अंदर से उन्हें पिस्टल के चलने की आवाज आती है और वो तीनों छिपकर गुफा के अंदर चले जाते हैं। वहां उदय सिंह अंधेरे में खड़े किसी आदमी से बात कर रहा था।
तुमने कहा था कि वो सब नव्या की शादी के बाद खत्म हो जाएगा, मगर नागिन का प्रकोप टला क्यों नहीं? हाँ, मगर पहले वो नागमणि तो लेकर आओ। पता नहीं वो नागमणि कहाँ चली गई। सालों से मैंने उसे संभाले हुआ था, मगर
ये सुनते ही आदमी क्रोध में आ जाता है और रोशनी में आता है, जो और कोई नहीं ध्रुव का बाबा दुष्यंत ही था। दुष्यंत को देखकर सब चौंक जाते हैं और सामने आ जाते हैं।
बाबा, तो वो दूसरा आदमी आप हैं जिसने नव्या के माँ बाबा को मारा था। हाँ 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 हाँ, वो मैं ही हूँ। मैंने और उदय ने मिलकर ही वो चाल चली थी।
और दुष्यंत भी एक विशाल शैतान नाग में बदल जाता है, जिसकी आंखों का रंग एकदम काला था।
जब मैं जंगल से इंसानों की बस्ती में जाता था तो मेरी वहां उदय से दोस्ती हुई। उदय और मैं दोनों ही शक्तिशाली बनना चाहते थे। मैं नाग तो था, मगर नागमणि से लेकर सारी इज्जत उस ऋषभ को ही मिलती थी।
या दुष्यंत, संतान होना कोई बड़ी बात नहीं है, मगर ढेर सारा पैसा मिले तो
मजा आ जाएगा। अगर वो नागमणि हमारे हाथ लग जाए तो हम कुछ भी हासिल कर सकते हैं उदय। और फिर एक रात को मैं और उदय चुपके से नाग बस्ती में घुसकर ऋषभ की जगह से नागमणि चुरा ही रहे थे कि ऋषभ ने मुझे देख लिया।
और फिर मेरा और ऋषभ का बहुत बड़ा झगड़ा हुआ। चला जा यहाँ से गद्दार, मैंने तुझे हमेशा अपना दोस्त माना था। और फिर मैंने ठान ली कि इस नाग नागिन की कहानी तो खत्म करनी ही है। उस समय उदय ने आसपास के लोगों में नाग नागिन की बात बताकर लोगों को इकट्ठा कर दिया और हम लोग नाग बस्ती की ओर चले गए। वो रहे नाग नागिन, जला दो उन्हें, जल्दी जला दो। हमें देखकर नाग नागिन भागने लगे और तभी संजना ने नव्या और नागमणि को उस पेड़ के पास छिपा दिया और हम लोगों ने उन दोनों को ज़िंदा जला दिया। हा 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 हा। और उस दिन जंगल में मैं सुषमा के साथ पेड़ के पास तुम्हें नहीं, वो नागमणि लेने गया था, मगर मुझे तुम भी मिल गई बिटिया। और नागमणि को तेरे करीब ही रखना था नागिन, इसीलिए मैंने उसे उदय को दिया और तेरी शादी के बाद उसे घर लाने वाला ही था, मगर न जाने कैसे गायब हो गई वो नागमणि।
बाबा, मत कहो मुझे बिटिया, आप दोनों ने मेरे बाबा को मार डाला, आप दोनों का भी वही अंजाम होगा।
तू मारेगी मुझे? हा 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 हा। कोशिश कर ले चल।
और नागिन और दुष्यंत के बीच भयंकर लड़ाई होती है। उधर उदय सिंह भागने की कोशिश करता है, मगर सुषमा और ध्रुव उसे जाने नहीं देते। नव्या अपनी पूंछ से बहुत से वार करती है, मुँह से आग निकालती है और दुष्यंत पर जहर भरे कांटे भी फेंकती है, मगर उसे कुछ भी असर नहीं होता। ध्रुव, ये क्या हो रहा है? तब ध्रुव भी नव्या के साथ मिलकर दुष्यंत पर वार करता है।
तो तू अपनी पत्नी के लिए अपने बाप को मार रहा है, कोई बात नहीं, तू भी कर ले कोशिश। हा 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 हा।
और नव्या और ध्रुव भी दुष्यंत से लड़ते हुए एकदम थक जाते हैं। आह, माँ, ये तो मर ही नहीं रहा।
हा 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 हा। अब मेरी बारी है बच्चों।
और दुष्यंत अपनी पूंछ से नव्या और ध्रुव दोनों पर वार करता है। वार से नव्या गुफा की दीवार पर जाकर टकराती है, जिससे उसके पेट में गई वो नागमणि तुरंत ही बाहर आकर ज़मीन पर गिरती है। नागमणि देख उदय सिंह और दुष्यंत दोनों ही खुश होते हैं।
वाह, ये होता एक बार से तीन शिकार, अब मैं बनूँगा सबसे ताकतवर नाग।
और दुष्यंत वहाँ से जाने लगता है, मगर ध्रुव उसके पांव से लिपट जाता है और उसे जाने नहीं देता।
कैसा नालायक बेटा पैदा कर दिया मैंने, इससे अच्छा तो उस दिन उस नाग के साथ साथ मैं तुझे भी कुचल देता। छोड़ मुझे।
नव्या बेहोश हो गई थी। तभी बेहोश नव्या के कानों में एक मीठी आवाज़ आती है, मेरी लाडो, मेरी बिटिया, उठ जा अब। और नव्या आँख खोलती है तो वो खुद को उस जले हुए खंडर में पाती है, जहाँ उसकी माँ संजना उसके पास बैठी हुई थी। माँ, तुम मेरी माँ हो। दोनों गले लगती हैं। बेटा, वो दुष्यंत ऐसे नहीं मरेगा। अगर उसे मारना है तो तुझे अपनी suhag की शक्ति का इस्तेमाल करना होगा। पर वो कैसे करूँ माँ? और संजना उसे पूरी बात बता देती है।
जा अब और जीत हासिल कर ध्रुव के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी जी मेरी बच्ची। नव्या रोती हुई आँखों से अपनी माँ को अलविदा कह देती है और पलक झपकती ही वो खंडर भी गायब हो जाता है। नव्या को होश आता है और वो देखती है कि ध्रुव दुष्यंत के साथ लड़ रहा है और उदय सिंह खड़ा खड़ा हंस रहा था। दुष्ट दुष्यंत, तेरा अंत मेरे ही हाथों लिखा है। और नव्या आँख बंद करते हुए हाथ जोड़ती है, जिससे उसकी मांग में भरे सिंदूर से एक तेज लाल रोशनी निकलती है, जो दुष्यंत और उदय के शरीर के आर पार होकर गुजरती है।
नहीं,
जैसे जैसे वो रोशनी गुजरती है, दोनों के शरीर के टुकड़े टुकड़े होने लगते हैं।
माफ करना बेटी, मेरे लालच की शायद यही सजा थी।
नव्या रोते हुए ध्रुव को गले लगा लेती है और नागमणि को उठाकर दोनों सुषमा को लेकर गुफा से बाहर जाने लगते हैं कि तभी नव्या मुड़कर देखती है तो उसके असली माँ बाबा ऋषभ और संजना की आत्मा वहाँ प्रकट हो जाती है और दुष्यंत और उदय सिंह के शरीर को जला देती है। हमेशा खुश रहो बच्चों। ऋषभ और संजना नव्या को अलविदा कहते हुए गायब हो जाते हैं। तभी गुफा भी टूटकर गिर जाती है। तीनों घर जाते हैं और फिर ध्रुव और नव्या अपना नाग नागिन जीवन खुशी खुशी बिताने लगते हैं। यहाँ नागिन बनी सुहागन कहानी का अंत हुआ, मगर ऐसी ही और भी दिलचस्प और अलग कहानियाँ आपको हमेशा मिलती रहेंगी। आपके मन में यदि कोई विचार है या बात है तो आप कमेंट करके अपनी राय दे सकते हैं। हमें इंतजार रहेगा आपकी कीमती बातों का। जल्द ही मिलते हैं नई कहानी के साथ केवल Love City पर।
Thanks for watching.
ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Love City और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी स्टोरी आपसे मिस ना हो जाए।